तबाही लाएगी शारदीय नवरात्रि में माता के आगमन प्रस्थान की सवारी। जाने देश दुनिया पर असर। नई दिल्ली शारदीय नवरात्रि उत्सव की नवरात्रि होती है। इसलिए भक्तों को चारों नवरात्रि में शारदीय नवरात्रि का इंतजार सबसे ज्यादा रहता है। इसमें माँ दुर्गा की पूजा की जाती है, विशाल दुर्गा प्रतिमाएँ स्थापित की जाती हैं, गरबा खेला जाता है। हर बार मातारानी के आगमन प्रस्थान की सवारी से कई महत्वपूर्ण संकेत मिलते हैं। नवरात्रि के प्रारंभ और समापन के दिन से माता के आगमन और प्रस्थान की सवारी तय होती है। इस साल शारदीय नवरात्रि द थर्ड ऑफ अक्टूबर 2024 गुरुवार से प्रारंभ हो रही है और द इलेवेंथ ऑफ अक्टूबर 2024 शुक्रवार को नवमी के दिन समाप्त होंगी। जानिए इस बार माता की सवारी क्या है। माता के आगमन की सवारी। अश्विन शुक्ल प्रतिपदा से शारदीय नवरात्रि प्रारंभ होती है, इसी दिन घट स्थापना होती है और नवमी को समाप्त होती है। इस बार द थर्ड ऑफ अक्टूबर 2024 गुरुवार से नवरात्रि का प्रारंभ बता रहा है कि मां दुर्गा पालकी में सवार होकर आ रही हैं। वैसे तो पालकी की सवारी को शुभ माना गया है, लेकिन यह आंशिक महामारी भी लाते हैं। चूंकि इस समय मंकी पॉक्स काफी चर्चा में है और संक्रमण फैला रहा है। ऐसे में माता की सवारी का ये संकेत कुछ अच्छा नहीं कहा जा सकता है। ये देश दुनिया में कोई महामारी फैलने की आशंका पैदा कर रहा है। प्रस्थान की सवारी भी खतरनाक। इसी तरह शारदीय नवरात्रि में मां दुर्गा के प्रस्थान की सवारी भी अशुभ संकेत दे रही है। शुक्रवार को नवरात्रि का समापन बताता है कि मां मां दुर्गा का प्रस्थान चरणायुध, बड़े पंजे वाले मुर्गे पर होगा। मां दुर्गा की मुर्गे की सवारी देश दुनिया पर बुरा असर डालेगी। यह युद्ध, आपदा का खतरा, राजनैतिक उठापटक का इशारा देती है। रोटी बनाने से पहले गर्म तवे पर कर लें ये टोटका, तिजोरी में पैसा रखने की नहीं बचेगी जगह। डिस्क्लेमर, यहाँ दी गई जानकारी सामान्य मान्यताओं और जानकारियों पर आधारित है। न्यूज़ फास्ट इसकी पुष्टि नहीं करता है।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें। इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।